चले प्यारे विदार्थों सर्किल पॉइंट यूट्यूब चैनल पर एक वार फिर से मैं एम्चकर बढ़ती आप सभी विदार्थों का हार्दी का भिननदन और स्वागत करता हूँ तो चले बच्चो आप लोग रेडी हो जाए पेंट पेपर के साथ जो परितियोगी परिछा के त्यारी करें विदार्थी बिहार दोरोगा, बिहार पुलिस, बिहार SSE, SSE, MTS और भी विभीन परितियोगी परिछाओं के त्यारी करें वैसे सभी विदार्थों के लिए GKJS क 20 महत्पुन प्रस्ण को साथ मैं एक बार फिर से आपको अपना यूट्यूब चैनल सर्किल पॉइंट जीके जेस पर अभिनंदर करता हूँ तो चले बच्चों पेन पेपर के साथ रेडी हो जाएगे आज हम लोग टॉपिक लिए हैं जोगरफी से सूर्य ताप और तापमान सूर्य से जो रोसनी आती है सूर्य तापमान और उसके तापमान से समन्दित प्रस्न है और लास्ट में इतिहाँ से कुछ समाचार पत्र जो की अंगरेच के साथनकाल में या बिरिटीस इंडिया में भारते समाचार पत्रों का जो विकास रहा उसके सम्मंदित 5 प्रस्न को हम लोग देखेंगे और उससे पहले हम लोग जोगरफी का टॉपिक है सूर्य ताप एवं तापमान तो सूर्य ताप एवं तापमान क्या होता है तो सूर्य से जो प्राप्त उर्जा पिर्थिवी को मिलती है वह सूर्य ताप कहलाता है लेकिन सूर्ज से जितना भी उर्जा पिर्थिवी पर आता है तो सभी पिर्थिवी अफसोसित नहीं करता है ठीकर न कुछ रिटेर्ण भी हो जाता है तो ये भी ध्यान में रखना हम लोगों को तो चलिए सबसे पहले ध्यान दिजेगा सूर्ज से पहला कोसर बनता है कि बाइमंडल और पिर्थिवी की उर्जा का मुख सुर्ज को माना गया है क्यूंकि आप जानते है कि अगर सूर्य का उधाय नहीं होगा तो जितने भी पेर पौध है परकास संसलेशन के किरिया नहीं करेंगे और इस से ऑक्सीजन आपको नहीं मील पागा जिससे समझे कि बिनास पुरा पिर्थिवी परलै भी हो सकता है या बिनास आप कह सकते हैं कि एक तरी से बिनास हो जाएगा तो पिर्थिवी एबं बाइमंडल की उर्जा का मुक्सरुत किसे माना गया है सूर्ज को माना गया है अगला सवाल सूर्ज से प्राप्त उर्जा को क्या कहते है जो सूर्ज से हम लोगों को उर्जा मिलता हूँ वही क्या कहलाता है सूर्य ताप कहलाता है अगला प्रस्न सौर उर्जा सूर्य ताप का कितना परतिसाथ भाग पिर्थिवी पर पहुंच पाता है धान दिजे का सौर उर्जा का ये सूर्य ताप का कितना परतिसाथ भाग पिर्थिवी पर पहुंच जाता है बाइमंडल सौर उर्जा का कितना भाग गरहन कर लेता है बाइमंडल है जो कितना अपसोसित कर लेगा या गरहन कर लेगा तो 14 परतिसत है जो गरहन कर लेगा बाइमंडल सौर उर्जा का कितना परतिसत गरहन कर लेगा तो चौदा परतिसत 51 परतिसत किसको मिलेगा पिर्थिवी को अब ये दोनों को जोड़ दीजेगा असेस जितने भी रहते हैं सेस जो बचेगा 100 में से इसको घटा लेंगे वो अलबीडो कहा जागा मतलब पुना कहा चला जागा अंतरीच में वो पिर्थिवी भी नहीं लेता अना बाय मंडल अफ्सोषित कर लेता है तो जो सूरि के पास मतलब अंतरीच में बापस लोड़ जाती है वो से सूरिवी करन को ऐल्बीडो कहते हैं बीस्व का सबसे गर्मस्थान कोन है अल अलिजिया ध्यान दिजिया जो कि लिविया देश में कहा है लिविया यहां का जो रिकोर्ट टेंपरेचर क्या गया है अंठामन डिग्री सेल्सेस बीस्व का सबसे गर्मस्थान अल अलिजिया लिविया में पड़ता है अंठामन जेरान अंतार्किका एक जग है अंतार्किका में यहां का जो रिकार्ड टेम्परीचर यहां का जो pln सब्सक्राइब figure में minus 89 degree Celsius ले लिया गया है यदि उचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी के बजाए बिरिधी हो तो इसे क्या कहेंगे ध्यान दिजेगा उचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी के अलाबे बिरिधी हो जाए मैंने कमी नहोकर उसमें बिरिधी होते इसे क्या कहेंगे ता अगला परस्न धारा तलिये बियुत करमन के क्या प्रभाब होते हैं तो घने कोहरे का प्रभाब होता है और घना कोहरा किसको लाभ देगा तो चाई के खेती को और घना कोहरा होगा है तो धूंद हो जाएगा आपको रास्ता रोड यह जो है क्लियर नज्य नहीं आपाता है जो कि थंडे के दिनों में होता है तो बाइमंडल में उसमा का अस्थांतरन प्रकिरिया है चालन प्रकिरिया है, संभाहन प्रकिरिया है और अभिवहन प्रकिरिया है इसके दोरा बाइमंडल मुसमा का क्या होता है अस्थांतरन होता है अब आपको पता होगा कि चालन से ध्यान दिजेगा अगर physics का नुसार अगर science का नुसार देखेंगे तो जितना भी ठोस परदार्त है वो किस प्रकिरिया से गरम होगा चालन से, जितना भी ठोस परदार्त है वो चालन से, गैस और द्रब आपका हो जागा संभाहन से गैस और द्रब का हो जागा संभाहन बीदी से उसके बाद आप याद रखेंगे पारा, जो की द्रब है, है न, द्रब के रूप में रहने बाला एक धातु को ने पारा, उसमें जो पुछेगा उसमा का संचारण किस बीदिस होता है, तो चालन बीदिसे, बिकिरन बीदिये जिसमें माध्यम की जरुवरत नहीं थे, जैसे सूर्ज की उर्जा पिर्थिवी पर पहुंचेगी तो वो बिकिरन के विदी से पहुंचते इसमें कोई माध्यम का अबसक्ता नहीं है जब बाईू पिर्थिवी तल से गर्म होकर लंबवत उठती है एवां तापमान के संचरन करती है तो वह प्रकिरिया क्या कालाएगे किसी परदार्थ के उसमा तरंगों के संचार द्वारा सीधे गर्म होने की प्रकिरिया को क्या काते हैं ध्यान देंगे किसी परदार्त के उस्मा तरंगों के संचार द्वारा सीधे गर्म होने की प्रकिरिया बने बिना किसी माध्यम का ठीक है न तो इसे क्या कहेंगे तो बिकिरन कहा जाता है क्या कहा जाता है बिकिरन कहा जाएगा अगरा सवाल देखेंगे बायू के 36 संचरन से उस्मा के अस्थ किरिया कहेंगे अगला सवा एक बस्तू से दूसरी बस्तू में उर्जा के अस्थांतरन को क्या कहेंगे एक बस्तू से दूसरी बस्तू में जो उर्जा का उतकरामन का होना एक समान घटना है तो धुरूविय छितरों में ये समान घटना होती है अगला साफ रात साफ रात मेघिये रात या बादल वाला रात कि या पेच्छा आदिक थंडा किस कारण से होता है ध्यान दिजेगा, गर्मी के दिनों में, साफ रात में, अगर बादल स्वच है, तो आपको गर्मी कम लगेगा, लेकिन बादल घेरा हुआ है, मेग वाला अज्थिती बना हुआ है, तो आपको गर्मी जादा लगेगा, तो उसका कारण क्या है, तो विकिरन के कारण होता है, जो साफ रात मेगिये रातों के पेच्छा अधिक ठंडी होते है किस कारण से तो बिकिरन के कारण से होता हだक then आपको ध्यान देगा जो थंडा थ्ञारत प्रवाव कम हो घर्वी रहेगा और बिक किरन के कारण होता है अगला बिर्टीस भारत में प्रकासित समाचार पत्र ध्यांद दिजेगा इतिहास का ये टोपिक लिया गया है बिर्टीस भारत में प्रकासित समाचार पत्र तो ध्यांद दिजेगा भारत का पहला समाचार पत्र पूछेगा तो दब बंगाल गजट भारत का ज 1770 जैम्स हिकी के दोरा आदेखे अब बर्योकेट में लिखे हुए हैं भारत का पहला अंगरेजी समाचार पत्र भारत का पहला अंगरेजी समाचार पत्र बंगाल गजट धान दी जैगा इंगल्यस मायँ 1818 में गंगाधर भटा चार्जिस के संपादक है पुछेगा कि बंगाल गजट के संपादा कों थे गंगाधर भटाचार और भारतिय दोरा परकासित होने वाला पहला समाचार पत्र यह भारतिय दोरा और जेम सीकी भारत के नहीं थे भारत का पहला समाचार पत्र दा बंगाल गजट अब भारतिय दोरा परकासित होने वाला समाचार पत्र बंगाल घजट जिसको समपादार भत्ताचरद उतंड मााटन03 और हिंदीघी बहासा में परकासीत होने वाला समाचार पत्र पोंचारकों उतंड मारिटनर जो के हिंदी में 1826 में संपादकों जुगल की सोर अगला है दरपन ये मराथी में 1832 इसमी में हुआ था ये दरपन जो समाचार पत्र है ये मराथी भासा में 1832 में बाल सास्त्री इसके संपादक थे और पर्थम मराथी समाचार पत्र ऐसे भी कस्त्र कर देगा कि पर्थम मराथी स अगरा सवाल है रास्त गुफतार धान देज़ेगा बहुत इंपोटन है कोशन कई बार एक जाम में पूछा है रास्त गुफतार गुजराती भासा में 1851 निस्वी में इसके संपादक दादा भाई नैरोजी थे इसके संफ़ादकों ते दादा भाई नैरो जी गुजराती भासा का ये पहला मासिक पत्री का है गुजराती भासा का पहला मासिक पत्री का कोन है रास्त गोफतार है तो बच्चों हम लोग ने आज जोगरफी और कुछ इतिहास के समाचार पत्रों को देखा तो मैं उमीद कर यह 20 प्रस्ण आप लोग इसे याद कर लिजे क्योंकि आपके आने बाले सभी परिछाओं के लिए काफी महत्पूर्ण रखता है तो मिलते हम लोग कल के क्लास में आज के लिए इतना है जाहिन जाभरत बेश्ट अपलाग बंदे मात्रव